Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Bharat is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे pakistan के मशहूर पत्रकार Sohaib Chaudhary, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगी Bharat की बेटी, हम सबकी चहेती और दबंग वकील Nazia Ilahi Khan जी। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपने से इंपॉर्टेंट, इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहे। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
बहुत क्रिस्टल क्लियर है कि अरब ममालिक से लेकर के और रशिया से लेकर के और ईरान से लेकर के बहुत, मतलब अभी देखो हमने लास्ट सेशन में बात किया था मोइजू, वो भी अभी अभी परेशान है, माफी मांग रहे हैं।
हम्म, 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 बिल्कुल।
अब अब कनाडा वो भी माफी मांगने को तैयार है, वो भी अभी परेशान हो रहा है, उत्तेजित हो रहा है। तो Bharat एक ऐसी जगह पर पहुंच चुका है जिससे रिलेशनशिप खराब करना दूसरे देशों के लिए बुरा हो सकता है, दूस, दूसरे देश के लिए गलत हो सकता है। अब क्योंकि मानवता बहुत ज्यादा होती है Bharat में, क्योंकि ये जो पार्टी है ये कट्टर हिंदुओं की पार्टी है, इसलिए Bharat इतनी तरक्की कर कर गया। इसलिए Bharat 10 साल में और 12 साल में हमने देखा कि Modi जी के नेतृत्व में अपने विजन और फोकस को अचीव कर पाया। अदरवाइज फिर वही चलता रहता जो कांग्रेस के जमाने में चल रहा था कि नहीं गोडसे बहुत बुरा है और गांधी जी बहुत अच्छे हैं। अगर गांधी जी वाकई में बहुत अच्छे होते तो भगत सिंह जी जिंदा रहते, उनको फांसी नहीं डलती। अगर वाकई में कांग्रेस का जमाना बहुत अच्छा होता तो बिनोय बादल दिनेश, जिन्होंने इतनी कम उम्र में अपने Bharat के लिए, Bharat को आजाद कराने के लिए अपनी जान गंवा डाली, भगत सिंह के बारे में हम पढ़ रहे होते, हम मराठा अशोक के शिवाजी मराठा के बारे में पढ़ रहे होते, सम्राट अशोक जी के बारे में पढ़ रहे होते। लेकिन कांग्रेस ने क्या किया? कांग्रेस ने डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी की, उन्होंने लोगों को लड़ाने और धर्मों और मजहबों को लड़ाने की कोशिश की। लेकिन यहाँ पर विजन क्लियर है, यहाँ पर विजन ये है कि जो Bharat की तरक्की है वही वहां यहाँ के रहने वाले सिटीजन की तरक्की है। हम Bharat की तरक्की में अपनी तरक्की ढूंढ रहे हैं। जो Bharat का आने वाला फ्यूचर और मुस्तकबिल है वही हमारा मुस्तकबिल है। अब Bharat का मुस्तकबिल अगर बहुत ऊंचा है तो हमारा मुस्तकबिल तो डेफिनेटली हर हाल में ऊंचा हो जाएगा ना। ये तो कॉमन सेंस वाली बात है कि अगर कोई देश तरक्की करता है तो वहां के रहने वाले सिटीजन भी तरक्की करते हैं। आज pakistan बर्बाद हो चुका है, pakistan कब्रिस्तान में कन्वर्ट हो चुका है, तो वहां के देशवासी भी परेशान है, वहां के देशवासी भी भूखे मर रहे हैं। लेकिन Bharat बहुत तरक्की कर गया है तो यहाँ के देशवासी भी ऑब्वियस है कि तरक्की करेंगे। ये तो ये तो नेचुरल है, तरक्की करेंगे।
ऐसे ही है।
आप सोचो कि हमारे Bharat में 27% जो लीगल कॉर्पोरेट फील्ड है वो कौन चला रही है? वो महिला चला रही है।
महिलाएं चला रही हैं। तो हर एक जगह पर नारियों को सम्मान बहुत ज्यादा दिया गया है, बेटियों को सम्मान बहुत ज्यादा दिया गया है, युवाओं के बारे में बहुत ज्यादा ख्याल रखा गया है। आज से दस साल पहले शोएब हमारे Bharat में कोई साइंटिस्ट के बारे में बात भी नहीं करता था, कोई बात ही नहीं करता था, कोई बच्चा अपने आप को, कोई युवा ये बोलता ही नहीं था कि वो साइंटिस्ट बनेगा। आज इसरो की तरक्की के बाद छोटे छोटे बच्चे भी निकल करके सामने आ रहे हैं और वो इतनी मतलब गुणवान बातें कर रहे हैं कि हम लोग सोच रहे हैं कि भाई इतने बच्चे भी साइंटिस्ट बन सकते हैं, ये तो हमें पता ही नहीं था। तो अब धीरे धीरे जितनी भी कला है, जितने भी आर्ट है और जितने भी इंटेलिजेंट युवा है, वो अब निखर करके सामने आ रहे हैं। और ये हुआ है तो सिर्फ मोदी जी के नेतृत्व में हुआ है।
ठीक है, और इस बात से थोड़ा सा मैं इसलिए एग्री करूंगा, दो चीजें मैं डिस्कस यहाँ पे करना चाहूंगा। एक तो अपने हवाले से पहले बताता हूँ कि जब मैंने ये pakistan India कंपैरिजन या सीखने के हवाले से थोड़ी सी वीडियो स्टार्ट की, तो यकीन माने नाज़िया जी, शायद आपको भी सुन के थोड़ी हैरत होगी और देखने वालों को भी, कि मैं ये वीडियोस रिकॉर्ड करता था और कहीं पे मैं खुद बैठ के सोचता था यार कहीं मैं झूठ तो नहीं बोल रहा, इतनी ज्यादा India के हवाले से डेवलपमेंट देखने को मिल रही है और उसके ऊपर मैं वीडियोस बना रहा हूँ, तो हमने तो आज तक कभी ऐसा सुना ही नहीं है कि India इतना आगे चला गया। मतलब मुझे खुद पे होता था यार कहीं मैं ऐसा तो नहीं कर रहा कि ऑडियंस को खुश करने के लिए तारीफ कर रहा हूँ या कुछ, लेकिन जैसे जैसे मैंने स्टडी करना शुरू किया मुझे आइडिया हुआ कि जो चीजें हम डिस्कस कर रहे हैं उससे कई आगे India जा चुका है। और अब तो अब मैं नहीं, यूट्यूबर्स नहीं, अब तो pakistan के जो मिनिस्टर्स हैं वो इस चीज को तारीफ एक्सेप्ट कर रहे हैं, तारीफ कर रहे हैं या नहीं, लेकिन एक्सेप्ट कर रहे हैं कि भाई India कहाँ पे चला गया। मैं कहता हूँ pakistan को छोड़े, अब पूरी दुनिया, ये जैसे चंद्रयान थ्री के हवाले से बात करें, कल की या परसों की खबर थी कि पूरी दुनिया इस चीज को मान गई है कि हाँ भाई Shiv शक्ति पॉइंट जो सा है मून पे, उसे प्रॉपर एक्सेप्ट किया गया है। तो ये चीजें वाकई में हैरान करने वाली हैं। मुझे ऐसा लगा कि शायद ये ये दो तीन चार साल में एक बहुत तेजी से, बहुत तेजी से India डेवलपमेंट की तरफ जाता नजर आ रहा है। तो Shiv शक्ति पॉइंट के हवाले से क्या कहना चाहेंगी? मून पे भी अब आपका एक अपनी प्लेस है। <laughs>
<laughs> बिल्कुल, and we feel very honoured. और जिस हिसाब से इतने इम्पोर्टेंट चीजों को, इतने महत्वपूर्ण चीजों को भी Bharat के प्रधानमंत्री ने महिलाओं के ऊपर सर का ताज बना करके दिया है, ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। चंद्रयान थ्री का थ्री, उसके बाद Shiv Shakti, thirty three percent women reservation bill, तीन तलाक बैन, शादी शगुन योजना, सीखो कमाओ योजना, लाडली योजना, लखपति दीदी योजना। Bharat is having sixteen point six percent total female population in Bharat as a scientist. पूरे पॉपुलेशन में 16.6% साइंटिस्ट महिलाएं हैं।
Bharat में 48.4% करंट फीमेल पॉपुलेशन है और उसमें से 2021 के डेटा के हिसाब से, रेशियो के हिसाब से 91.995% महिलाएं शिक्षित हैं। 91.95% महिलाएं शिक्षित हैं। Bharat के अभी मैंने आपको बताया ही कि सबसे बड़ा 27 बड़े कॉर्पोरेट लॉ फर्म जो है Bharat में वो महिलाएं चला रही हैं। हमारी जो प्रेसिडेंट है मुर्मू जी, वो भी महिला है।
हाँ।
अच्छा, हम हम जब Bharat में रहते हैं ना तो हमें अपने आप ये पता होता है कि कब हमें दुर्गा बनना है, कब हमें लक्ष्मी देवी बनना है, कब हमें सरस्वती बनना है, कब हमें माँ पार्वती बनना है और कब हमें चंडी बनना है, कब हमें माँ काली बनना है। ये हमें अपने आप पता होता है, ये हमें किसी को सिखाने की जरूरत नहीं होती है। अब देखिए जितने आ, मुस्लिम कम्युनिटी के लोग हैं, अगर वहां पर महिलाएं बहुत ऊंचे पद पर होती हैं, बहुत ऊंचे पोस्ट पर होती हैं, पर जैसे ही वो घर पे इन करती हैं तो उनको एक ह्यूमिलिएशन का सामना करना पड़ता है। इतना देर क्यों, क्या क्या बात है, ठीक है चार पराठे और एक कप चाय बना करके लेके आओ, काम नहीं होता है तो मत करो, हम खिला लेंगे दो रोटी। लेकिन ये चीज सनातन धर्म के घरों में नहीं होता है। वहां पर अगर कोई औरत काम कर रही होती है तो उसको और भी ज्यादा प्रोवोकेट किया जाता है, उसको और भी ज्यादा रिस्पेक्ट किया जाता है, उसको और भी ज्यादा हिम्मत दी जाती है कि आज तुम यहाँ तक पहुंची हो, हम तुम्हारे बैकिंग सपोर्ट बनेंगे, पिलर बनेंगे, कल को तुम और आगे पहुंच जाओगी। तो मैंने जितना पढ़ा है और मैं जितना सनातन धर्म के बारे में जानती हूँ, जितना रिस्पेक्ट, जितनी वैल्यू, जितना मर्यादा सनातन धर्म में महिलाओं का है, I don't think कि किसी भी धर्म में है, किसी भी धर्म में नहीं है जितना सनातन धर्म में है।
नाजिया जी, एक थोड़ा सा सख्त सवाल पूछूंगा, सख्त अगर आप जवाब देना चाहें तो आपकी मर्जी, अदरवाइज देखें कोई भी सोसाइटी है, कोई भी कंट्री है, ऐसा पॉसिबल नहीं कि वहां पे हंड्रेड परसेंट सब कुछ बेहतर और बेहतरीन चल रहा हो, सब कुछ अच्छा हो, हर चीज पॉजिटिव हो। कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ वहां पे भी आ, मतलब ये फॉल्ट होता है, कह लें या खामियां होती हैं। अगर आपसे कोई कोई भी ये सवाल करे कि भाई India में इस चीज को मतलब बैड थिंग क्या है, बैड थिंग कह लें, जैसे कि बहुत सी अच्छी चीजों को हम डिस्कस करते हैं, कोई एक ऐसी चीज जो आपको लगता है कि इंडियन सोसाइटी में या India में ये चीज अभी चेंज होने वाली है?
आ, मुझे लगता है कि मुसलमानों को अपनी जिहादी एक्टिविटीज चेंज कर देनी चाहिए और अपोजिशन जो डायरेक्ट हमारे Bharat के प्रधानमंत्री के ऊपर जो अभद्र टिप्पणियां करता है वो चेंज होने की बहुत जरूरत है। देखिए पॉलिटिक्स में अगर हम मर्यादाओं का ख्याल रखेंगे ना तो भी पॉलिटिक्स बहुत अच्छी लगेगी, और मर्यादाओं के के खिलाफ जाकर के जब हम बा, बात करते हैं तो वो गंदी और बहुत चीप पॉलिटिक्स हो जाती है। जैसे मैं आपको बताना चाहती हूँ, 2007 में सोनिया गांधी जी ने हमारे Bharat के प्रधानमंत्री को मौत का सौदागर कहा था।
जी।
अपने स्टेटमेंट, और वहां से कांग्रेस के कांग्रेस का दिवालिया निकलना स्टार्ट हो चुका था। फिर 2014 में मणिशंकर अय्यर ने हमारे Bharat के प्रधानमंत्री को अस्तित्व आ, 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 अस्तित्व का सौदागर कह दिया था, मतलब वो अस्तित्व ही Bharat का रखना नहीं चाह रहे हैं। 2019 में राहुल बाबा ने कह दिया था चौकीदार चोर है, और नतीजा ये हुआ शोएब के जितने भी हम लोग मतलब Bharat के युवा थे उन्होंने अपने अपने नाम के आगे अपने अपने सोशल मीडिया पे लगा दिया था हम भी चौकीदार, हम भी चौकीदार। 2024 में अभी जनवरी में लालू प्रसाद यादव ने कह दिया बिहार बिहार में अपने स्पीच में कि मोदी का तो परिवार ही नहीं है, उसको कहां से पता चलेगा कि परिवार की मोहब्बत क्या होती है। अब देखो उसका उसका देखो नतीजा क्या हुआ कि Bharat का 98% युवा ये लगाया कि मैं मोदी का परिवार, मैं मोदी का परिवार। इवन सात दिन मेरे भी सोशल मीडिया पे लगा हुआ था कि मैं भी मोदी का परिवार। तो रिप्लाई जो है ना Bharat के प्रधानमंत्री के लिए उनको खुद नहीं देना पड़ता है, देश के युवा दे देते हैं।
ऐसा ही है। और ये मालदीव के केस में भी हमें यही देखने को मिला।
तो
मेरे ख्याल से एक भी स्टेटमेंट हमने नहीं सुनी या देखी या पढ़ी कि मतलब जिसमें ऐसा हो कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने कुछ ऐसा रिप्लाई किया, इवन इंडियन गवर्नमेंट ने कुछ ऐसा रिप्लाई किया, ये भी मैंने कहीं पे नहीं सुना।
एग्जैक्टली।
और।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Nazia Ilahi Khan जी का दमदार और बेबाक अंदाज आपको काफी पसंद आया होगा, जहां पे Nazia khan जी ने ना सिर्फ बात की हमारे प्यारे देश Bharat के बारे में, बल्कि बात की बीजेपी जो हमारे देश में स्कीम चला रही है, खासकर मोदी जी ने जो काम किए इतने सालों में हमारे देश के लिए, साथ में उन्होंने बात की सनातन धर्म के बारे में। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपने से लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहे। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी मजेदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.